अस्कोर्ट लेंड के खिलाब हार के बाद वेस्ट इंडिज की टीम हुई वर्लकप 2023 से बाहर तो वहीं जीत के बाद अस्कोर्ट लेंड टीम को हुआ पॉइंट स्टेवल में बहुत बड़ा फाइदा जी हाँ दोस्तों आखेकर कैसा है ICC वर्लकप 2023 सुपर 6 का पूरा पॉइंट स्टेवल बताएंगे सब कुछ आज के इस बहदी खास वीडियो में आगे लेकिन उससे पहले दोस्तों आप भी चाहते हो कि वेस्ट इंडिज की टीम ODI वर्लकप 2023 के लिए कौलिफाई करे तो इस वीडियो को दिल से लाइक कर दिजिए साथी किर्केट मेदान से जूड़ी और ऐसे ही ख़बरे पाने के लिए हमारे चैनल को सस्क्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं दोस्तों आपको बता दे कि आज ICC वर्लकप दोजाते सुप थी खराब रही असकोड लेंड टीम की खतरनाक बोलिंग अटेक के सामने कोई भी वेस्ट इंडिज बले बाद ज्यादा देर तक क्रीज पर नहीं टिक पाया और एक के करके बिकेट गवाते चले गए वेस्ट इंडिज की ओर से सबसे ज्यादा जेसें होल्डेर ने 45 रन ब बेहतरिन साजेधारी निभाई और मुकाबले को असानी से जीत लिया इस हार के साथ वेस्ट इंडिज की टीम वर्लकप 2013 से लगभग बाहर हो गई है तो चलिए दोस्तो अब एक नजर डालते हैं असकोड लेंड टीम के जीत के बाद ICC वर्लकप 2013 सुपर 6 के पूरे पॉइ अरजित कर चुकी है तिसरे नमबर पर असकोड लेंड की टीम है जो तीन मुकाबले खेली है दो जीती है और एक हारी है पॉइंड स्टेवल में इसके चार अंख है चौथे नमबर पर नीदर लेंड के टीम है जो तीन मुकाबले खेली है और तीनों मुकाबले हार चुकी ह इसके पॉइंट स्टेबल में जीरो अंग है छटे नमर पर ओमान के टीम है जो तीनों मकाबले खेली है और तीनों मकाबले हार चुकी है पॉइंट स्टेबल में इसके भी जीरो अंग है तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी नीजे कमेंट करके जरूर बताएगा साथी किर्केट मिदान से जूड़ी और ऐसे ही खबरे पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल भी ना भूले